जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए यहाँ पर सामान्य ज्ञान, समसामयिकी और तार्किक ज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुंचे। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि जोधपुर में आयोजित पहली द्विपक्षीय वायु अभ्यास एक्सरसाइज डेजर्ट नाइट 21 में भारतीय वायुसेना के साथ किस देश ने भाग लिया था। तो इसमें भारतीय वायुसेना के साथ जो है किस देश ने भाग लिया था, तो आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर फ्रांस, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। फ्रांस आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है, ट्रांस, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी 2020 भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत की रैंक थी। इसमें भारत की रैंक बताना है। क्वेश्चन नंबर दो में भारत की कितनी रैंक थी, तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर है छियासीवा, छियासीवीं रैंक थी भारत की, तो विकल्प नंबर डी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर तीन आपसे यहाँ पर पूछा है, निम्न में से किस राज्य में भूमि स्वामित्व अधिनियम संबंधी कानून में संशोधन किया गया है? केरल, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु या जम्मू कश्मीर। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है तीन का विकल्प नंबर डी, यानी कि जम्मू कश्मीर आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका चार पूछा है, किस संगठन ने जनवरी 2021 में वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा को बढ़ाने के लिए भारत के साथ रणनीतिक साझेदारी समझौते के लिए एक फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किस संगठन ने किए हैं? तो क्वेश्चन नंबर चार का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर सी, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए आपका सही आंसर होगा, विकल्प number C right answer. Question number आपका यहाँ पर पांच पूछा गया है, किस संगठन ने भारत में विश्व की पहली क्वांटम कंप्यूटिंग एप्लीकेशन लैब स्थापित करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के साथ भागीदारी की है? तो किसने की है ये भागीदारी? तो क्वेश्चन नंबर पांच का आपका सही आंसर है विकल्प नंबर डी, यानी कि अमेजन वेब सर्विसेज आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छह पूछा गया है, क्या पूछा है कि देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छह आपका यहाँ पर दिया, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी ने हाल ही में मानव विकास सूचकांक 2020 रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? कूट यहाँ पर दिए गए हैं और आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर है आपका एक दो तीन, एक दो तीन आपकी ये जो है तीनों सही हैं, तो विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात क्या पूछा गया है, तो क्वेश्चन नंबर सात आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात। देखिए, भारत में नए संसद की आधारशिला किस तिथि को रखी गई थी? तो भारत में नए संसद की जो आधारशिला रखी गई थी वह किस तिथि को रखी गई थी? तो 10 दिसंबर 2020 को। तो विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा है, यूनेस्को के सहयोग से दिए जाने वाले वैश्विक शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं, कौन इससे सम्मानित किए गए हैं? तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर है आपका रणजीत सिंह डिसाले आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नौ है कि Formula One car race Bahrain Grand Prix 2020 के विजेता कौन है? तो 2020 के विजेता पूछा है तो आपका सही आंसर है नौ का बी यानी कि लुइस हैमिल्टन आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस पूछा है, बिहार में हाल ही में नए विधानमंडल का गठन किया गया है, इस संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर कूट भी दिए गए हैं और आपका क्वेश्चन नंबर दस का डी राइट आंसर है एक दो तीन, एक दो तीन आपके यहाँ पर सही आंसर है, ये तीनों कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह पूछा है, क्या पूछा है तो देख लेते हैं यहाँ पर त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित हैं? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा जैनियों से, बौद्धों से, सिखों से, हिंदुओं से। ग्यारह का राइट आंसर है आपका बौद्धों से, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है ग्यारह का। क्वेश्चन नंबर बारह है, पाल वंश का पहला शासक कौन था? पाल वंश का पूछा है तो बारह का राइट आंसर होगा आपका गोपाल। पाल वंश का पहला शासक कौन था? तो गोपाल। बारह का सी राइट आंसर आपका यहाँ पर। किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी, वह कौन से शासक हैं? तो तेरह का राइट आंसर बताना है और तेरह का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर है, यानी कि ग्यासुद्दीन तुगलक आपका सही आंसर है, ग्यासुद्दीन तुगलक। क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा है, किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया था? तो किस वर्ष पराजित किया था? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है आपका चौदह और चौदह का बी राइट आंसर है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह पूछा है, पंच महल किस किस में स्थित है? हवा महल में, फतेहपुर सीकरी में, या फिर ग्वालियर का किला में, या आगरा का किला में? पंचमहल किस में स्थित है? पंद्रह का राइट आंसर है सी यानी कि फतेहपुर सीकरी में। वास्को डी गामा जो थे ये किस वर्ष से काली तट में उतरे थे? ये आपको बताना है, वास्को डी गामा किस वर्ष काली तट में उतरा था? तो आपका क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि चौदह सौ अंठानबे में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सत्रह क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह आपका यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह ये है। महाल क्या पूछा है, महालवाड़ी प्रणाली कहाँ लागू की गई? ये महालवाड़ी प्रणाली जो है ये कहाँ पर लागू की गई? तो आपका सही आंसर है उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर अठारह, महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष किस वर्ष बनी थी? क्वेश्चन नंबर अठारह और अठारह का सही आंसर है बी आपका 1924 आपका यहाँ पर सही आंसर है 1924 में। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उन्नीस पूछा है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड माउंटबेटन द्वारा घोषित भारत और पाकिस्तान के लिए सीमा आयोग के अध्यक्ष कौन बने थे? तो सीमा आयोग के अध्यक्ष जो बने थे कौन बने थे? तो 19 का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर डी, यानी कि सिरिल, सिरिल रेडक्लिफ आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, सत्यमेव जयते महाकाव्य कहाँ से उद्धृत है? तो सत्यमेव जयते ये महाकाव्य है और कहाँ से उद्धृत है? तो आपका सही आंसर है बीस का सी, यानी कि मुंडक उपनिषद से आपका सही आंसर होगा। इक्कीसवां क्वेश्चन पूछा है, भारत का विश्व में क्षेत्रफल के आधार पर कौन सा स्थान है? दूसरा, छठा, चौथा, सातवां। क्षेत्रफल के आधार पर बताना है तो इक्कीस का डी राइट आंसर होगा आपका सातवां, बिल्कुल सही, इक्कीस का डी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका बाईस पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में स्थित नहीं है? नहीं है पूछा है, उत्तराखंड में स्थित नहीं है, तो बाईस का राइट आंसर है आपका सिपकीला। सिपकीला बाईस का बी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी थार रेगिस्तान से होकर बहती है? थार रेगिस्तान से होकर बहती है वह नदी आपके लिए बताना है कौन सी वह नदी है, तो तेईस का सही आंसर सी राइट आंसर है लूनी। लूनी आपका यहाँ पर सही आंसर है, लूनी बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चौबीस पूछा है, टेरा रोसा शब्द का तात्पर्य क्या है? टेरा रोसा शब्द का तात्पर्य बताना है, तो चौबीस का सही आंसर है आपका लाल मिट्टी से। लाल मिट्टी से इसका तात्पर्य है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी। भारत दुनिया में खालिस्तान सबसे बड़ा फल उत्पादक है, तो बताइए कौन सा है? तो 25 का सही आंसर है, तो भारत दुनिया में खालिस्तान सबसे बड़ा फल उत्पादक है। दूसरा, चौथा, तीसरा, पांचवा राइट आंसर है 25 का आपका ए, यानी कि दूसरा। आगामी भी जनजा आगामी आगामी भी जनजातियां हैं जो रहती हैं अंडमान निकोबार में, नागालैंड में, मिजोरम में या राजस्थान में। तो आगामी ये कहाँ पर रहती हैं ये जनजातियां? छब्बीस का सी राइट आंसर है नागालैंड में। नागालैंड आपका राइट आंसर है। ड्राम ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन कौन है? ड्राफ्टिंग कमेटी जो है इसके चेयरमैन पूछा है सत्ताईस में, तो सत्ताईस का डी राइट आंसर है, यानी कि आपका राइट आंसर होगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पूछा है कि भारत, क्या पूछा है, भारत में राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा होने के पहले अपना त्यागपत्र किसको सौंपता है? तो मुख्य न्यायाधीश को, प्रधानमंत्री को, उपराष्ट्रपति को, लोकसभा अध्यक्ष को। अट्ठाईस का सही आंसर है आपका बी, यानी कि उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस पूछा है, लोकसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवारों की न्यूनतम आयु क्या निर्धारित की गई है? क्वेश्चन नंबर उनतीस में, क्वेश्चन नंबर उनतीस में बताना है और उनतीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर बी, यानी कि पच्चीस वर्ष। पच्चीस वर्ष आपका सही आंसर। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त अपने पद पर बना रह सकता है, बताइए। क्वेश्चन नंबर तीस का राइट आंसर बताना है, क्या होगा क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर?
तो तीस का राइट आंसर है डी, यानी कि चार वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, ये आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या पूछा है? तो इकतीसवां क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस ये रहा कि भारत में पंचायती राज्य की त्रिस्तरीय व्यवस्था का अनुमोदन किस समिति के द्वारा किया गया था? तो वह कौन सी समिति है? तो इकतीस का सही आंसर बताना है और इकतीस का सही आंसर है बलवंत राय। बलवंत राय आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बत्तीस है, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार ने भारत रत्न और पद्मश्री को प्रारंभ किया? वह कौन सा अनुच्छेद है? तो भारत रत्न और भारत पद्मश्री को प्रारंभ किया है तो भारत सरकार ने। तो अनुच्छेद किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत? तो बत्तीस का राइट आंसर है डी, यानी कि अनुच्छेद अठारह। क्वेश्चन नंबर आपका तैंतीस है, किसी फसल को सहायता देने के लिए सरकार निम्नलिखित में से कौन सी घोषणा करती है? कौन सी घोषणा करती है? तो तैंतीस का आपका जो सही आंसर है वह घोषणा करती है कौन सी? न्यूनतम समर्थन मूल्य, ये आपका बी राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पूछा है, क्या पूछा है तो देख लेते हैं। निम्नलिखित में से एक गैर योजना व्यय का सबसे महत्वपूर्ण आइटम कौन सा है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौंतीस का आंसर बताना है और चौंतीस का विकल्प नंबर आपका ए राइट आंसर है ब्याज का भुगतान। ब्याज का भुगतान आपका सही आंसर है। रोजगार के अवसरों की कमी की सब सही सबसे सही व्याख्या है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस पूछा है आपसे, रोजगार के अवसरों की कमी की सबसे सही व्याख्या है। तो पैंतीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर पैंतीस का विकल्प नंबर क्या होगा? पैंतीस का बी राइट आंसर है। श्रमिक जितना काम करने में सक्षम है उससे कम काम कर रहे हैं, ये जो है विकल्प नंबर बी राइट आंसर आपका यहाँ पर है। अंतर्राष्ट्रीय गमन यानी कि माइग्रेशन क्या है? देशों के बीच में लोगों का संचलन या लोगों का शहर से ग्रामीण क्षेत्रों में संचलन या देश के देश में लोगों का संचलन या एक गांव से दूसरे गांव तक लोगों का संचलन। तो छत्तीस का आंसर बताना है और राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, देशों के बीच में लोगों का संचलन आपका यहाँ पर विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सैंतीस पूछा, भूकंप को रिकॉर्ड करने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है? ये क्वेश्चन तो कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में है कि भूकंप को रिकॉर्ड करने के लिए किस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है। तो आपका सही आंसर होगा सैंतीस का विकल्प नंबर ए सीस्मोग्राफ। सीस्मोग्राफ आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम पारिस्थितिक तंत्र शब्द का प्रयोग किया था। तो सर्वप्रथम पारिस्थितिक तंत्र का जो पारिस्थितिक तंत्र शब्द का प्रयोग किया था, अड़तीस का राइट आंसर है ए, यानी कि ए ए जी टेंसले आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस पूछा, निम्न प्रदूषक एजेंटों में से कौन सा एजेंट ओजोन परत में छेद बनाने के लिए जिम्मेदार है? बताइए। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का सही आंसर आपका क्या होगा? उनतालीसवां क्वेश्चन है और आपका राइट आंसर है उनतालीस का बी, यानी कि सी एफ सी आपका राइट आंसर है। सी एफ सी बिल्कुल सही आंसर बताया है। क्वेश्चन नंबर चालीस पूछा, नगर पालिका के कूड़े कचड़े एक बड़े फर्नेस में जलाए जाते हैं, इस फर्नेस को क्या कहा जाता है? इस फर्नेस को क्या कहा जाता है?
तो चालीस का आंसर है इस फर्नेस को कहा जाता है क्या? आपका राइट आंसर है इंसिनरेटर आपका राइट आंसर होगा। दूध की घनता मापने के लिए कौन सा उपकरण उपयुक्त किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का आंसर बताना है और इकतालीस का राइट आंसर क्या होगा? इकतालीसवां क्वेश्चन है विकल्प नंबर लैक्टोमीटर जो एक दिया गया है वह आपका सही आंसर है। लैक्टोमीटर बिल्कुल सही आंसर बताया है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अगला क्या पूछा है तो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर बयालीस दिया गया है कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किसके द्वारा किया जाता है? क्वेश्चन नंबर बयालीस में बताना है तो बयालीस का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किसके द्वारा किया जाता है? बयालीस का राइट आंसर है डी, यानी कि संचयक सेल आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तैंतालीस पूछा है, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात भार के अनुसार है। दो अनुपात एक, आठ अनुपात एक, एक अनुपात दो, एक अनुपात आठ। तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस का सही आंसर है यहाँ पर अनुपात में बताना है, जल में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का अनुपात भार के अनुसार है। तो तैंतालीस का डी राइट आंसर है, एक अनुपात आठ आपका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ एक न चिपकने वाले बर्तन की सतह पर लेपित किया जाता है? वह कौन सा पदार्थ है? वह पदार्थ आप यहाँ पर बताइए। क्वेश्चन नंबर है आपका चवालीस और डी राइट आंसर है टेफ्लॉन आपका सही आंसर है। टेफ्लॉन जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर। हमारे पेट में स्थित पाचक रस में मुख्य रूप से खाली स्थान होता है, तो इसमें क्या होता है? हमारे पेट में स्थित पाचक रस के रूप में रस में मुख्य रूप से क्या खाली स्थान होता है? तो आपका पैंतालीस का सी राइट आंसर है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर सी। मलेरिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? प्लीहा, फेफड़े, लीवर या अस्थियां। तो ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। और मलेरिया से जो शरीर का जो अंग प्रभावित होता है वह अंग कौन सा है? तो आपका राइट आंसर प्लीहा, प्लीहा विकल्प नंबर ए आपका सही आंसर है। उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे शब्द से उसी तरह संबंधित है जिस तरह से दूसरा शब्द पहले शब्द से संबंधित है। देखिए तापमान का थर्मोमीटर हो जाएगा, आर्द्रता का यहाँ पर क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। तापमान, थर्मामीटर, थर्मोमीटर और आर्द्रता का यहाँ पर हो जाएगा सैंतालीस का सी यानी कि हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर हो जाएगा यहाँ पर। फिर यहाँ पर आपके जो तीन क्वेश्चन हैं वह आपके यहाँ पर अड़तालीस, उनचास, पचास ये आपके जो है रीजनिंग से संबंधित क्वेश्चन हैं, तो इनको छोड़ देते हैं। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी तरह की अगर और वीडियो आप चाहते हैं तो आप वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कितने क्वेश्चन आपसे सही बने हैं कमेंट में जरूर बताएं। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।